अपनी नौकरी की चिंता मत कीजिए, आप इसे छोड़ दीजिए।
What do you
आपको क्या चाहिए? आपको एक छत चाहिए, मैं आपको दूँगा। आपको हर दिन खाना चाहिए, मैं आपको दूँगा। आपको बस इतना करना है कि बस एक जगह पर बैठना है और बिल्कुल खुश रहना है। मैं आपको जीवन भर भोजन दूँगा। क्या आप ऐसा कर सकते हैं? नहीं। आप हर दिन कुछ ना कुछ झमेला करना चाहते हैं। लोग कहते हैं वो सिर्फ़ रोजी रोटी कमाने के लिए काम कर रहे हैं। मैं कहता हूँ कि चिंता मत कीजिए, मैं आपको रहने की जगह दूँगा, मैं आपको हर दिन खाना दूँगा, कोई परेशानी नहीं है। आपको बस इतना करना है, मैं आपकी आँखों में हर दिन परम आनंद के आँसू देखना चाहता हूँ। बस इतनी ही अपेक्षा है। आपको कोई काम नहीं करना है, आपको मेरी सेवा नहीं करनी है, आपको कोई चीज भी नहीं बनानी है, कुछ नहीं। बस यहाँ खुशी खुशी बैठे रहिए। हम आपको खाना देंगे, हम आपकी पूजा करेंगे।
No. So the problem,
तो समस्या आपके काम में नहीं है, समस्या आपके जीवन में नहीं है, समस्या उस दुनिया में नहीं है जिसमें आप रहते हैं। समस्या बस ये है कि आपने इसके लिए जरूरी चीजें नहीं की ताकि ये सहजता और सुंदरता से चल सके। जरूरी काम नहीं किया गया है और हम बस उम्मीद कर रहे हैं कि ये संयोग से हो जाएगा। ये संयोग से नहीं होता। दुनिया में बहुत से लोग सोचते हैं कि अमेरिका स्वर्ग है, लेकिन यहाँ रहने वाले लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं सोचते, है कि नहीं? हाँ या नहीं? दुनिया में बहुत से लोग अमेरिका में आने के लिए मरे जा रहे हैं। अगर आप दक्षिण की सीमाओं को खोल देते हैं तो कल सुबह एक करोड़ लोग घुस आएँगे, क्योंकि वो सोचते हैं कि यह स्वर्ग है। लेकिन आप इसे वैसा महसूस नहीं कर रहे, है ना?
you are not experiencing this as heaven.
आप इसे स्वर्ग जैसा महसूस नहीं कर रहे। नर्क और स्वर्ग कोई भौगोलिक जगह नहीं है। नर्क और स्वर्ग वो हैं जो आप खुद को बनाते हैं। स्वर्ग के बारे में बहुत सारी बातें इसलिए हो रही हैं क्योंकि तमामों लोगों ने खुद को नर्क बना लिया है।
If
अगर आपने खुद को स्वर्ग बनाया होता तो क्या आप स्वर्ग जाने की बात करते? अगर आप यहीं बैठे-बैठे परम आनंद महसूस कर रहे होते तो क्या आप स्वर्ग जाने की इच्छा करते?
once it happened,
एक बार ऐसा हुआ बीसवीं सदी की शुरुआत में,
ah,
एक ऑर्थोडॉक्स ग्रीक चर्च के एक बिशप थे। ग्रीक ऑर्थोडॉक्स लोगों के अपने अलग चर्च होते हैं, उनके अपने पोप हैं जो टर्की में रहते हैं, आपको पता है।
तो इस संप्रदाय के एक बिशप ने भारत के योगियों के बारे में इतना सुन रखा था कि वो भारत जाना चाहते थे, लेकिन वो कभी जा नहीं पाए क्योंकि उन्हें वहीं अपनी सेवाएँ देनी थी।
So a bishop heard so much about Indian mysticism and he India. Never got around to make it because he had to
और साठ साल की उम्र के बाद जब वो सेमी रिटायर हुए, तब उन्हें मौका मिला और वो भारत गए।
And after sixty years of age, when he semi-retired, he got and he went to India.
तो वो दक्षिण भारत में उसी इलाके के पास आए जहाँ हम हैं, और वो एक आत्मज्ञानी, एक योगी से मिलना चाहते थे।
So he came to South India, near where we are, and he wanted to meet a mystic, yogi.
तो किसी ने उन्हें बताया कि उस पहाड़ के ऊपर जाइए, वहाँ गुफा के पास एक योगी बैठे हैं, आप वहाँ जा सकते हैं।
So somebody go up near a cave, there is a… a yogi, you can go.
तो वो किसी तरह पैर घिसटते हुए पहाड़ पर चढ़कर गुफा तक पहुँचे।
Up and went. In front
गुफा के सामने एक बुजुर्ग व्यक्ति अपने चेहरे पर एक मधुर मुस्कान के साथ आँखें बंद किए हुए बैठे थे। बिशप ने जाकर उन्हें साष्टांग प्रणाम किया। वो ऐसा नहीं कर सकते, वो इन बातों के लिए नहीं बने थे, लेकिन उन्हें बताया गया था कि अगर आप भारत जाएँगे तो आपको इस तरह लेटना होगा। तो उन्होंने लेटकर प्रणाम किया और फिर चारों हाथ पैरों का इस्तेमाल करते हुए उठे।
the yogi
योगी ने उन्हें आश्चर्य से देखा। जाहिर है बिशप ने पहले कभी ऐसा नहीं किया था।
obviously he has never <laughs> and
तो योगी मुस्कुराए।
then the bishop said,
तब बिशप ने कहा, मैं एक बिशप हूँ, मैंने लंबे समय तक चर्च में सेवा की है, लेकिन मेरे पास कुछ सवाल है, क्या आप जवाब दे सकते हैं?
I have a few questions,
योगी मुस्कुराए और कहा, हाँ, जो भी सवाल है पूछिए। तब बिशप ने पूछा, जीवन क्या है? साठ साल की उम्र में जीवन क्या है?
So the yogi closed his eyes,
योगी ने आँखें बंद की और आनंद से भरकर कहा, जीवन बसंत की बयार में चमेली की सुगंध की तरह है।
the fragrance of the jasmine,
और ये कहते कहते उनकी आँखों में आनंद के आँसू आ गए।
and tears
तब बिशप ने कहा, नहीं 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 नहीं, हमारे पोप ने हमें बताया है कि जीवन एक कांटे की तरह है और हमें इसे त्याग देना चाहिए।
Then the bishop said, no, no, our pope has told us life is like a thorn, renounce And even symbolically,
और यहाँ तक कि ईसा मसीह ने प्रतीक के तौर पर कांटों का ताज पहना था। तो आप ये कैसे कह रहे हैं? हमारे पोप ने दूसरी बात कही है। योगी ने उसे देखा और मुस्कुराकर कहा, वो उनका जीवन है।
well,
तो आप इसे क्या बनाते हैं वो इस पर निर्भर नहीं है कि आप कहाँ हैं, आप कौन हैं। आप इसे क्या बनाते हैं ये बस आपके ऊपर निर्भर है। तो क्या आपने जरूरी प्रक्रिया तैयार की है? क्या आपने जरूरी सिस्टम बनाया है? क्या आपने अपने भीतर जरूरी सामग्री पैदा की है जो इसे बसंत की बयार में चमेली की सुगंध की तरह बना सके, न कि एक कांटा। अगर यह कांटा है तो हमें इसे निकाल फेंकना चाहिए, है कि नहीं?